So hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके ही अपनी इस YouTube channel Tech India Ji में। जी हाँ, आज के इस वीडियो में हम आप सभी को बताएंगे कि आप अपने फेसबुक पेज पर फॉलो बटन कैसे ऐड कर सकते हो। मैं आपको यहाँ पर एग्जांपल के लिए अपना एक फेसबुक पेज को ओपन करता हूँ। ये देखिए, ये मेरा ऑसम वेब फेसबुक पेज है, ओके। एंड हम यहाँ पर देखते हैं मेरा फॉलो बटन है कि नहीं। थ्री डॉट पर क्लिक करते हैं एंड यहाँ पर देखते हैं व्यू एज, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, जी हाँ, फॉलो बटन। ये देख सकते हैं साफ साफ यहाँ पर है फॉलो बटन एंड मैंने एक्स्ट्रा यहाँ पर से ऐड किया है वॉच now का। तो ये मैंने कैसे किया है, अब बहुत सारे लोगों को मैंने वीडियोस बनाकर बताया था लेकिन वो समझ ही नहीं पाए हैं कैसे करना है। तो आप ये वीडियो पूरा अगर देखते हैं शुरू से लेकर लास्ट तक तो ही आपको समझ में आएगा, क्योंकि कुछ चीज़ें इसमें ऐसी हैं जो आपको दिखेगी कुछ और होता कुछ और है। इसीलिए वीडियो आप पूरा देखिए। मैं आपको एक न्यू पेज बनाता हूँ, जी हाँ, और वहाँ पर आपको फॉलो बटन ऐड करके दिखाता हूँ। I know guys, ये बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा अगर आप ये वीडियो पूरा देखते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर लें ताकि मेरा जैसे ही कोई वीडियोज़ आए आप वो वीडियो सबसे पहले देख पाएँ। एंड मैं आपको बता दूं, अगर आप भी घर बैठे पैसे कमाना चाहते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से, तो डिस्क्रिप्शन में मैंने तीन चार एप्लीकेशन दे रखे हैं जिसकी मदद से आप डेली बेसिस पर अपने पैकेट मनी को निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, मैं अपने सेकेंड, जी हाँ, फेसबुक पेज पर आ चुका हूँ, जो कि मैंने बिल्कुल नई अभी बनाई है। यहाँ पर मैं जाता हूँ इसके प्रोफाइल पर और यहाँ पर मैं प्रोफाइल पर क्लिक करता हूँ। फिर मैं देखता हूँ कि यहाँ पर मेरा फॉलो बटन है कि नहीं। थ्री डॉट पर मैंने क्लिक कर लिया है, व्यू एज पर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पर आप देखते हैं, जी हाँ, तो यहाँ पर मेरा है लाइक का बटन। अब इसको मैं कन्वर्ट करके दिखाऊंगा आपको फॉलो बटन में, तो आप पूरा देखिए। जी हाँ, I hope आपकी सारी समस्या दूर हो जाएगी और जो भी कन्फ्यूज़न है वो भी आपके दूर हो जाएगी। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, देखिए जैसे सभी लोग बताते हैं ना वैसे मैं भी बता रहा हूँ, लेकिन बहुत सारे लोग उसको समझ में नहीं आ पाता है। जी हाँ, तो आपको यहाँ पर देखिए आ जाएगा थ्री डॉट, ध्यान से देखना है। पहले तो सबसे पहले शुरू से देख लो। जी हाँ, शुरू से आपको अपने फेसबुक पेज को ओपन कर लेना है, then आपको अपने प्रोफाइल वाले जो ऑप्शन है उस पर आपको क्लिक करना है। आप चाहे तो मेरे साथ भी दोहरा सकते हैं। जी हाँ, जैसे आप कर लेंगे उसके बाद आपको थ्री डॉट का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपके सामने आ जाएगा एडिट एक्शन बटन। आप बोलोगे यार मैंने ये करके देखा है, अभी रुको यार पहले आप देख लो। जी हाँ, और लाइव चल रहा है, ऐसा नहीं कि मैंने कुछ कट पेस्ट किया है, पाउज किया है, ऐसा नहीं है। एडिट एक्शन बटन पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे ना तो ये वाला देख सकते हैं, ये मैसेज का है। जी हाँ, तो आपको सिंपली इसको रिमूव कर देना है। जैसे आप रिमूव कर दोगे ना तो ये बटन जो है वह रिमूव हो चुका है। अब एडिट बटन पर जाएंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं कहीं भी आपको फॉलो का बटन नहीं है कि आप उसको सेलेक्ट कर लोगे तो ये यहाँ पर आ जाएगा, ऐसा कहीं भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो ये देख सकते हैं फॉलो बटन तो ये कहीं पर है ही नहीं। अब यहाँ पर से आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपको एक बार रिफ्रेश कर लेना है और हो सके तो आपको फेसबुक को यहाँ पर से हटा देना है अपने पेज, अपने होम फीचर से। उसके बाद फिर से आपको फेसबुक को ओपन कर लेना है, यानी अपने फेसबुक पेज को। अब क्या करना है, फिर से जाना है, जी हाँ, थ्री डॉट पर, सॉरी अपने प्रोफाइल पर। और इस बार देखते हैं तो यहाँ पर जाते हैं और यहाँ पर व्यू एज करके देखते हैं कि मेरा प्रोफाइल कैसा दिख रहा है। तो यहाँ पर देखेंगे तो कोई भी चेंजेस नहीं है, लाइक का लाइक बटन है। लेकिन मैं आपको बता दूँ ये आपके चेंजेस हो चुके हैं। जी हाँ, अब बोलोगे कैसे, वो भी मैं आपको बताऊँगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, बैक आना है और यहाँ पर अपना प्रोफाइल को यहाँ पर से कॉपी कर लेना है। चाहे जी हाँ दोस्तों, आपको किसी दूसरे पेज से उसमें आपको फॉलो कर लेना है। एग्जाम्पल के लिए आपको समझ में नहीं आ रहा होगा तो देखिए यहाँ पर से मैं अपना फर्स्ट वाले पेज पर जाता हूँ। ये देखिए मैं अपने फर्स्ट वाले पेज पर रीडायरेक्ट हो चुका हूँ। जी हाँ, तो चलिए मैं इसमें रीडायरेक्ट हो जाता हूँ अपने फर्स्ट वाले फर्स्ट वाले पेज पर और वहाँ पर जी हाँ मैं इसको दिखाता हूँ कि ये मेरा कैसे जो है वह दिखता है। तो ये मेरा फर्स्ट पेज है जिसमें ऑलरेडी फेसबुक पेज पर फॉलो बटन ऐड है। अब मैंने यहाँ पर क्या किया है, अपने जो नए वाले हैं उसको मैंने यहाँ पर सर्च करके रखा है। तो देखो इस पर मैं क्लिक करता हूँ, पेजेस पे जाता हूँ। जी हाँ, जैसे मैं यहाँ पर से पेजेस पे जाऊँगा तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये वाला बटन है, देखिए ये, जी हाँ, तो यहाँ पर देखिए ये लाइक वाला बटन है और ये देखिए अब यहाँ पर मेरे फॉलो वाले बटन शो हो रहे हैं। यानी आपको समझना ये होगा कि जैसे ही जी हाँ दोस्तों आपने एडिट एक्शन बटन करके हटाया है उसी टाइम जी हाँ आपका जो है फॉलो बटन आ चुका है, लेकिन आपको दिख नहीं रहा है। ये एक फेसबुक का, फेसबुक पेज का एक बग है। आप ऐसा मत करो कि हाँ आपका नहीं आ रहा है, वो आ चुका है। जी हाँ, तो इसीलिए आपको क्या करना है, एक बार आपको जाना है थ्री डॉट पर, फिर से आप देख लो जी हाँ, उसको अपने प्रोफाइल पर क्लिक करना है, थ्री डॉट पर क्लिक करना है, एडिट एक्शन बटन पर जाना है जी हाँ, और यहाँ से आपको जो भी बटन हो उसको रिमूव कर देना है। जैसे आप रिमूव कर दोगे तो आपके फॉलो बटन ऑटोमेटिक आ जाएंगे, क्योंकि कोई ना कोई बटन चाहिए, इसीलिए फेसबुक जो है फॉलो बटन दे देता है। और आप में यहाँ पर व्यू एस पर जाओगे तो आपको लाइक बटन शो करेगा या कुछ और बटन शो करेगा, तो ये आप में शो हो रहा है। लेकिन कहीं दूसरे बंदे में जैसे ही कोई खोलेगा जी हाँ आपका फेसबुक पेज, तो वहाँ पर जी हाँ आपका जो है पेज का फॉलो बटन ही शो होगा। जो भी नॉलेज था मैंने आप सभी को दिया, आप सभी ट्राई करना, नया सब्सक्राइब कर लेना और इसी तरह के वीडियोस देखना चाहते हैं लाइक कमेंट करें। और अगर आप पैसे कमाना चाहते हो डिस्क्रिप्शन में एप्लीकेशन है, उसको डाउनलोड करके आप अर्न कर सकते हैं।